कलकत्त सहर में किसी भी बाजार में जाएंगे वहाँ पर सबजी आलू प्याज का अदाम इतना बाजार में आग लगा हुआ है कि आम आदमी खाने बिना मजबूर है उसके बाद में CSC का बिल आपको पता है कि पस्टिम मंगाल में एलेक्टॉरल बॉंड के माध्यम से जी का बयान है कि CSC कैसा करके दाम बढ़ाया हमको मालूम नहीं है यह कैसे हो सकता है यहाँ पर देखिए दिल्ली में जिस तरीके से नरंदर मोदी का मोदी का मोदी का अमबानी और अडानी और पस्टिम मंगाल में दीदी का संजीव गूइंका आज संजीव गूइंका आम आद्मी के उपर में इतना इतना हजारो हजार रुपया का बिल दिया है वो आम आद्मी अगर किसी का दस हजार रुपया सेलरी है तो वो खाएगा क्या इलेक्रीक का बिल क्या देगा और अपने बच्चों का पढ़ाएगा क्या यह सब मुद्धा में TNC वाले नहीं आते हैं आम आदमी का मुद्धा है CSC का इतना हजार हजार रुपय का बील है दूसरा बात है कि कोई alternative company नहीं यह कलगत्ता में जो CSC का एक तरफा tender होता है CSC एक तरफा कलगत्ता सहर में electricity supply चला रहा है तो यह जो CSC नहीं है यह चोर electricity supply company है हम लोग सरकार से यही दावी करते है कि आम आदमी के उपर में जो यह बोजा CSC का चापा जा रहा है इसको रोका जाए नहीं तो आने वाले दिन में Congress Party रास्ता में उतरेगा और तीब रांदुलन करके हम लोग ममता में जी अकान तक यह बात पहुचाएंगे कि जो डेड़ रूपिया करके unit का बढ़ाया गया है उसको अभी लम कम किया जाए और लोगों के घर में आजकल जो नया मीटर CSC लगा रहा है वह electronic meter में इतना कारसाजी किया गया है कि automatically आपका unit इतना बढ़ा दिया जाएगा कि जब आप CSC में complain करने के लिए जाएंगे तो आपको बलेगा आपका मीटर का reading देख करके हम लोग बिल दी है लेकिन वह मीटर ही जालियाती लगा जा रहा है CSC के जरिये से तो इन सब के उपर में जाच ममतामें जी क्यों नहीं कराती है इस लिए नहीं कराती है कि इलेक्ट्रोल बॉर्ण के माध्यम से उनको संजीब गईंका से चंदा लेना है ठीक बहुत दो शुक्या